एलो जी नमस्कार मेरा नाम है शेफ अरपाल सिंग सोकी और पानी पूरी जो है बहुत खाई होगी आपने स्ट्रीट्स पे और पानी पूरी का आकार बहुत बदल गया है नॉमली तीकी खटी मीठी तो आपने देखिए लेकिन स्ट्रीट वाली पानी पूरी देखिए क्या नहीं देखिए न आज मैं आपके लिए बना रहा हूँ चोकलेट पानी पूरी और वो भी मसेदार कैसे बनती चलिए दिखाता हूँ चोकलेट पानी पूरी बनाने के लिए सबसे पहले यह जो पानी पूरी हमने लिए है यह अपने क्रश कर लेने इस तरह से बड़ा कमाल का आठ है ये पूरी बनाना और तोड़ना दोनों ये रिखे ये सब पूरियों को हमने एक उपर से होल बना लिया नेक्स्ट ये मेरे पास डाक कंपाउंड चॉकलेट है मैं इसे माइक्रोवेब में मिल्ट कर लूँगा तो इसे मेल्ट कर लेते हैं लगबग 20 से 30 सेकेंड माइक्रोवेब में डाल लेते हैं लगबग 30 सेकेंड के बाद एक बार चेक कर लें उसके बाद अगर आपको लगे कि चॉकलेट अभी भी तयार नहीं है तो वापस से आप मेल्ट करने डाल सकते हैं यह इस तरह से आप चॉकलेट जो है बढ़िया यह देखिए सॉफ्ट हो गई है और मैं मिक्स करके चेक कर लेता हूँ पूरी की पूरी मेल्ट होती है कि नहीं चॉकलेट का टेमपर बिल्कुल सही है और कोटिंग के लिए बहुत के बढ़िया होका यह देखिए टेमपरिंग जिसको कहते है ना उसमें क्या होना चाहिए ठोड़ी सी चॉकलेट सॉफ्ट होनी चाहिए और थोड़ी सी हाड़ी होनी ची तो टेमपरेचर बिल्कुल करेक्ट आता है और उससे वापस चोकलेट जब आप कोट करते हैं किसी सी कीज को सॉलिडिफाई हो जाती है यह बिल्कुल देखिए हमने पहले सोचा था कि यह मेल्ट नहीं हुई देखिए अब पूरी तरह से चॉकलेट जो है अल्मोस मेल्ट हो गई मेरा ख्याल से मैं बस दस एक सेकंड और करूंगा माइक्रोवेव में अब यह चॉकलेट बिल्कुल पर्फेक्टली तयार क्या बात है चॉकलेट इस रेडी और मैं भी तयार हूं नेक्स्ट चेप क्या करना वह आपको बताता हूं हम एक प्लेट ले लेते हैं प्लेट को यहां रखते हैं और यह जो पानी पूरी हमने ली है यह बस क्या करना है वह बताता हूं यह चॉकलेट में अच्छी तरह से इस तरह से आपने कोट करना है यह देखिए कोट कर लिया और इसको बस इस तरह से रख ले अब इनको थंडा करने रख देते हैं अब फिरिज में हमने पानी पूरी रख दी है अपनी मतलब चॉकलेट वाली कोटेट जो पानी पूरी है लगमाद 2-3 मिनट में पढ़िया चॉकलेट सेट हो जाएगी तब तक एक काम करना है ये दोनों चीजें ले लेते हैं दूद और रोस सिरप ठीक है जी ये पढ़िया ने च्लिया बात है हमारा मेश्रीन भी तैयार दूद मी बढ़ियाव तैयार हो गया है नेक्स्स एप पानी पूरी बिलख ये परोसमे के लिए ये बढ़िया गच ले लेते हैं और इसे मैं रख लेता हूं, वो पानी पूरी बिल्कुल तयार है, परोसने के लिए ये पढ़िया ग्लास ले लेते हैं, और ये ग्लासेज में हमें काम करते हैं, हमारा जो ये पढ़िया रोस सिरफ हमने बनाया था, ये लेते हैं, हाहा, क्या बात है, और ये हमने रोस मिल्क क और इसमें ये थोड़ी सी बड़ी वाली भूंदी ये डालते हैं, ये लिजिए, अब हमने इसमें भूंदी डाल दी, नेक्स्ट चॉकलेट सिरफ थोड़ा थोड़ा डालेंगे, ये ही भूंदी पे, फाइनली, थोड़ी सी चॉकलेट वर्मिसिली, ये उपर से छिड़क देंगे, और फ्लेट में भी थोड़ी सी छिड़क देंगे, ये लिजिए, चॉकलेट पानी पूरी तयार, अब ये इतनी मस्यदार है, पूछिये मत, वैसे तो आपने भूद तरह की पानी पूरी खाई, लेकिन चॉकलेट पानी पूरी ऐसे कभी नहीं खाई होगी, क्योंकि मैं जब घूनता हूँ, ऐसी चीजें ढूनता हूँ, और उसके बाद सोचता हूँ कि इसे और कैसे इनोवेट किया जाए, तो बस आपके लिए ले आओं,